हेलो डियर स्टूडेंट्स, तो आइए बेटा आज के इस वीडियो में हम अपना टॉपिक स्टार्ट करेंगे, that is ground wave propagation. देखिए बेटा, जब हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक सिग्नल्स को एक ट्रांसमीटर से रिसीवर तक सेंड करते हैं तो उसके कुछ अलग-अलग मेथड्स होते हैं। मतलब अलग-अलग मेथड्स के जरिए हम सिग्नल को एक जगह से दूसरी जगह तक ट्रांसमिट कर सकते हैं। तो उनमें से एक मेथड है हमारा Ground Wave Propagation. क्लियर? अब देखिए Ground Wave Propagation क्या है। इस मेथड के अंदर जो हमारे ए, सिग्नल्स होते हैं वो एक जगह से दूसरी जगह तक ग्राउंड के साथ साथ ट्रैवल करते हैं। जो हमारी अर्थ है, अर्थ के सरफेस के साथ साथ सिग्नल ट्रैवल करते हैं और ट्रांसमीटर से रिसीवर तक पहुँच जाते हैं। तो इसीलिए इस प्रोपेगेशन के अंदर जो हमारी अर्थ है, या यूँ कहें हमारा जो ग्राउंड है, इसका सिग्नल की स्ट्रेंथ के ऊपर सीधा असर पड़ता है, सीधा इफेक्ट पड़ता है। इसीलिए इसको बोला जाता है Ground Wave Propagation, या यूँ कहें Surface Wave Propagation. क्लियर है बेटा? तो देखिए जब सिग्नल हमारा ट्रेवल करता है along the surface of the earth, तो उस टाइम पर क्या होता है कि जो ग्राउंड वेव है ये हमारे ग्राउंड के अंदर करंट इंड्यूस कर देती है। क्योंकि जो ग्राउंड वेव है ग्राउंड के साथ साथ चलती है, तो इसीलिए ये ग्राउंड के अंदर करंट इंड्यूस कर देती है। और जो ग्राउंड वेव है वो जो अर्थ के ऊपर अलग-अलग ऑब्जेक्ट्स होते हैं उन ऑब्जेक्ट्स के अराउंड वो बेंड हो जाती है। जैसे अलग-अलग कोई ऑब्जेक्ट आएगा अर्थ के ऊपर तो ग्राउंड वेव उसके साथ-साथ क्या हो जाएगी, बेंड हो जाएगी। इसकी वजह से क्या होता है, जो एनर्जी है ग्राउंड वेव की वो एब्जॉर्ब कर ली जाती है अर्थ के द्वारा। अर्थ क्या करेगी, it absorb the ground wave. Clear है? और उसके साथ ही क्या होगा बेटा, जो पावर है ग्राउंड वेव की वो डिक्रीज हो जाएगी, ग्रा-, क्योंकि अर्थ ने क्या किया, ग्राउंड वेव को एब्जॉर्ब कर लिया, उसकी वजह से जो पावर है ग्राउंड वेव की बेटा वो डिक्रीज हो गई। क्लियर? और जितना दूर हम ज-, हमारा ट्रांसमीटर और रिसीवर के बीच का डिस्टेंस जितना दूर होता जाएगा उतने ही ज़्यादा क्या होगा, ग्र-, हमारी अर्थ ग्राउंड वेव की पावर को डिक्रीज करती रहेगी। ये जो फिनोमिना है of the loss of power of the ground wave, ground wave की पावर लगातार डिक्रीज होती जा रही है, इसी प्रोसेस को बेटा बोला जाता है अटेन्यूएशन। क्या बोलते हैं इस प्रोसेस को हम? अटेन्यूएशन। क्लियर है? I hope कि आपको ये समझ में आया होगा। और ये अटेन्यूएशन बढ़ता है अगर, अ, हमारे सिग्नल की फ्रीक्वेंसी बढ़ जाती है। जैसे जैसे as the, uh, frequency of the signal increase या ground wave increase, attenuation also increase. Clear है? और जो रेंज है यहां पर that depends on the transmitted power and the frequency of the signal.
मतलब कि सिग्नल को कितनी पावर के साथ ट्रांसमिट किया गया और सिग्नल की कितनी फ्रीक्वेंसी है, इसी बात पर डिपेंड करती है हमारी range of the ground wave propagation. Clear है? और ये जो ग्राउंड इंपॉर्टेंट पॉइंट है बेटा ये नोट करने का कि जो Ground Wave Propagation है ये यूजफुल होता है 530 किलो हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी से 1710 किलो हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी तक, 530 किलो हर्ट्ज टू 1710 किलो हर्ट्ज। तो ये जो Ground Wave Propagation है बेटा, इसको हम लॉन्ग डिस्टेंस के लिए यूज नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि अगर डिस्टेंस हमारा लॉन्ग होगा तो क्योंकि जैसे जैसे डिस्टेंस बढ़ता चला जाता है, जो अटेनुएशन है यानी सिग्नल की स्ट्रेंथ में जो कमी है वो ज़्यादा से ज़्यादा कमी आती रहेगी। क्लियर है ना? अटेनुएशन ज़्यादा से ज़्यादा होता रहेगा तो सिग्नल बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएंगे, उनकी पावर बिल्कुल ही ख़त्म हो जाती है। इसीलिए ज़्यादा लॉन्ग डिस्टेंस तक हम इनको, इसको प्रोपेगेशन को यूज़ नहीं कर सकते। ये केवल शॉर्ट डिस्टेंस के प्रोपेगेशन के लिए ही यूज़ किया जाता है। क्लियर है बेटा? तो चलिए आज के इस वीडियो में केवल इतना ही। अभी हम नेक्स्ट वीडियो होगी हमारी, उसके अंदर हम समझेंगे स्काई वेव प्रोपेगेशन के बारे में, या यूं कहें आइनोस्फेरिक प्रोपेगेशन। क्लियर है? तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, thank you and have a nice day.